आपको कितना पैसा चाहिए? पाँच दस लाख, दस बीस लाख, पचास साठ लाख, एक दो करोड़। क्या कोई सोचकर भी अमीर बन सकता है? मास्टरमाइंड लोगों की टीम जरूर डेवलप करें। Note down on paper and follow. लगातार sending and receiving, sending and receiving ये लगातार चलती रहती है।
Metta's Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, मैं बुक स्टॉल पर खड़ा हुआ था तो मेरी नज़र एक किताब पर पड़ी। उस पर लिखा था think and grow rich, सोचो और अमीर बन जाओ। मेरे मन में भी ठीक वही प्रश्न था जो इस समय आपके मन में होगा, क्या क्या कोई सोचकर भी अमीर बन सकता है? और जब इस book का मैंने अध्ययन किया तो इसमें जो पॉइंट्स मैंने पढ़े तो वो पॉइंट्स बिल्कुल सटीक हर उस व्यक्ति पर बैठते हैं जिसने अपनी लाइफ में बहुत कम समय में बहुत अधिक उपलब्धियां हासिल की हैं। तो आइए बात करते हैं नौ ऐसे पॉइंट्स के बारे में जो मैंने लिए हैं Think and Grow Rich Napoleon Hills द्वारा लिखी इस पुस्तक से। बहुत महत्वपूर्ण बातें इसमें लिखी हुई हैं, जिसमें सबसे पहली चीज़ है डिज़ायर। किसी भी चीज़ को पाने की इच्छा यदि एक बार आपके मन में पैदा हो जाए तो पूरी कायनात आपको उस चीज़ से मिलाने की तैयारी शुरू कर देती है। ऐसा ही एक डायलॉग आपने शाहरुख खान का भी सुना होगा, वही बात यहाँ पर भी लागू होती है। इच्छा, सबसे पहले आपको money के लिए ना एक कॉन्शियसनेस चाहिए, मतलब आपके मन में ना एक पागलपन चाहिए, एक जुनून चाहिए कि हाँ मैं पैसे को प्राप्त करना चाहता हूँ, मैं पैसा कमाना चाहता हूँ। जब ये कॉन्शियसनेस आपके मन में पैदा हो जाए ना, तो उसके बाद सबसे महत्वपूर्ण बात है स्टेट ऑफ माइंड। फ्रेंड्स, किसी भी चीज़ को अचीव करने के लिए ना हमें उस स्टेट ऑफ माइंड पर पहुंचना होता है, चाहे वो money को लेकर हो, चाहे वो प्यार को लेकर हो, चाहे वो सुख को लेकर हो, चाहे वो शांति को लेकर हो। जब आप स्टेट ऑफ माइंड में उन चीज़ों को अचीव कर लेंगे तो आप आसानी से उन चीज़ों को पाने में भी सक्षम हो जाएंगे। और स्टेट ऑफ माइंड ये कहता है कि सबसे पहले ये डिसाइड करें कि आपको कितना पैसा चाहिए। बहुत सारे लोग कहते हैं ना मुझे बहुत पैसा चाहिए। बहुत पैसे की कोई परिभाषा नहीं होती। सबसे पहले आप डिफाइन करें कि आपको कितना पैसा चाहिए। पाँच दस लाख, दस बीस लाख, पचास साठ लाख, एक दो करोड़, दस बीस करोड़, सौ दो सौ करोड़, आपको कितना पैसा चाहिए सबसे पहले ये डिसाइड करें। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जब आप ये डिसाइड कर लें कि आपको कितना पैसा चाहिए तो आपको वो पैसा कितने समय में चाहिए, मतलब एक वर्ष में, दो वर्ष में, पाँच वर्ष में। आप number of years, number of month, number of date, number of days decide करें और उसके बाद प्लान how to do, उसके बाद ये प्लानिंग करना शुरू करें कि आप वो चीज़ें कैसे प्राप्त कर सकते हैं। आपको पता है हमारा जो माइंड है ना, वो एक नेविगेशन की तरह काम करता है। वो केवल वहीं का रास्ता हमें बताता है जहां हम पहुंचना चाहते हैं। नेविगेशन में जिस तरह से होता है ना, आप कहाँ पर हैं ये आपको पता होता है, पर आप कहाँ जाना चाहते हैं जब तक आप ये निर्णय नहीं लेते तब तक नेविगेशन आपको 360 डिग्री का व्यू दिखाता है। मतलब पूरे इस ब्रह्मांड में आप कहीं भी जा सकते हैं और जैसे ही आप डिसाइड करते हैं आपको पहुंचना कहाँ है तो आपकी डेस्टिनेशन का पूरा का पूरा रास्ता वो आपको बता देता है। ठीक उस तरह से इस यूनिवर्स में जो आपका माइंड है वो जिस तरह के पॉइंट्स को फॉलो करता है, जिस तरह की चीज़ को हासिल करना चाहता है, वैसा ही मैप आपके मन में बना देता है। उसके बाद note down on paper and follow. आपको करना क्या है, स्टेट ऑफ माइंड को तैयार करने के लिए कितना पैसा चाहिए, कितनी समय अवधि में चाहिए, उसके लिए आपके पास क्या प्लान है, और वो सारा का सारा प्लान आपके पास पेपर में लिखा होना चाहिए ताकि आप उस प्लान को ठीक तरीके से फॉलो कर सकें। और कम से कम दिन में दो बार आप उस प्लान का ज़रूर अध्ययन करें, उस पढ़ें कि आपको क्या पैसा चाहिए, कितना पैसा चाहिए, कितनी समय अवधि में चाहिए और उसके लिए आपके पास क्या प्लान है। यूनिवर्स में एक पावर है, उसे कहते हैं विश्वास। विश्वास की जो शक्ति है उसमें वो ताकत है कि वो हर वो चीज़ आपको दे सकती है जिस पर आप विश्वास करते हैं। कहते हैं ना कि हम मंदिर में जाते हैं, गुरुद्वारे में जाते हैं, चर्च में जाते हैं, मस्जिद में जाते हैं और ईश्वर की आराधना करते हैं। मतलब हमें विश्वास होता है कि ये वो स्थान है जहां हमें हर वो चीज़ मिल सकती है जो हम पाना चाहते हैं। ठीक उसी तरह से अगर आप अमीर बनना चाहते हैं ना, तो आपके मन में विश्वास होना चाहिए कि मैं अमीर अवश्य बनूंगा। Know the power of universe. इस ब्रह्मांड में आप जो भी चीज़ पाना चाहते हैं हर वो चीज़ प्रचुर मात्रा में है। मतलब धन, दौलत, सोना, चांदी, भूमि, घर, मकान, बंगलो, कोठी, फार्म हाउस, सब कुछ इस ब्रह्मांड में पहले से ही है। ज़रूरत है वो विश्वास करने की कि आप वो चीज़ हासिल कर सकते हैं। और जब आप एक बार यूनिवर्स से कोई भी चीज़ मांगते हैं पॉजिटिव एनर्जी के साथ, पॉजिटिव माइंडसेट के साथ, तो यूनिवर्स भी आपको वो चीज़ प्राप्त करने के लिए जो भी सुगम रास्ता होता है, जो भी आसान रास्ता होता है, उस पर चलाने का प्रयास करती है। और साथ में सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो भी यूनिवर्स से आप चीज़ मांगना चाहते हैं वो पूरे विश्वास के साथ आप मांगें, अपने कंट्रोल्ड पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आप ये विश्वास करें कि हर वो चीज़ आप पाना चाहते हैं वो आपको ज़रूर मिलेगी, क्योंकि ईश्वर ने आपके लिए एक बेहतर प्लान बनाया है और उस प्लान के अंतर्गत आप वो हर चीज़ ले पाएंगे जिसे आप पाने की इच्छा रखते हैं। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो है ऑटो सजेशंस। फ्रेंड्स कहते हैं ना कि आप जब अपने अंतर्मन से कोई बात करते हैं ना, तो आपका अंतर्मन आपको ऑटोमेटिकली उस चीज़ों का सुझाव या उसका रास्ता बताता है। इसीलिए आप ऑटो सजेशन के सेगमेंट को ज़रूर समझें। सबसे पहले एक ऐसा प्लान बनाएं जिस प्लान में ये लिखा हो कि आप वो पैसा इतनी समय अवधि में, इतने अमाउंट में, इतनी डेट तक कैसे प्राप्त कर सकते हैं और उसको पाने का आपके मन में क्या प्लान है। चाहे वो Business के प्लान कर लेकर हो, चाहे वो Business की ग्रोथ को लेकर प्लान हो, चाहे जॉब के माध्यम से प्लान हो, या आपके मन में कोई ऐसा प्लान हो जिसके माध्यम से आप वो पैसा कमा सकते हैं। वो ऑटो सजेशन आप अपने माइंड से मांगें। कहते हैं ना कि माइंड एक ऑटो ट्रांसमिशन है जहां पर सिग्नल रिसीव एंड सेंड होते हैं। इसीलिए जब आप अपने माइंड से किसी भी प्लान के बारे में सोचेंगे तो वो ड्राफ्ट के रूप में आपके सामने आ जाने वाला है। हायर एज पर रिक्वायरमेंट, आप जो भी प्लान करते हैं ना फ्रेंड्स, कहते हैं कि इस ब्रह्मांड में हर व्यक्ति के पास एक ऐसी शक्ति है जिससे वो अपने माइंड में कोई भी चीज़ विजुलाइज कर सकता है, प्लानिंग कर सकता है, सोच सकता है, विश्वास कर सकता है कि मैं चीज़ों को हासिल कर सकता हूँ। और जब एक बार आप अपने मन में पूरा प्लान बना लें तो उस प्लान से संबंधित लोगों को आप हायर करें, ऐसे लोगों का सानिध्य करें, ऐसे लोगों को अपने साथ में लें, ऐसे लोगों को अपनी टीम में लें जो आपके उस लक्ष्य तक पहुंचाने में आपकी मदद कर सकते हैं। Next, improve your knowledge. Friends, आप हर काम बेहतर तरीके से नहीं कर सकते, पर हर व्यक्ति कोई ना कोई एक काम बेहतर तरीके से कर सकता है। इसीलिए सबसे पहले आप अपनी नॉलेज को इम्प्रूव करें। उस प्लान से संबंधित क्या-क्या चीज़ों की आपको रिक्वायरमेंट है, कौन-कौन से लोग आपको टीम में चाहिए, उन लोगों के साथ कैसे मिलकर काम करना है, हर तरह की नॉलेज आप एक्वायर करें। और नॉलेज एक्वायर करने के लिए क्या करना है, आप बहुत सारी मोटिवेशनल बुक्स पढ़ें, आप लर्निंग बुक्स पढ़ें, आप लोगों की बायोग्राफी पढ़ें, आप यूट्यूब पर वीडियोस देखें, आप कंटेंट स्टडी करें, क्योंकि जितनी ज़्यादा लर्निंग आप करेंगे उतनी ज़्यादा नॉलेज आपकी इंप्रूव होगी, और जितनी ज़्यादा आपकी नॉलेज इंप्रूव होगी उतने ज़्यादा सक्षम तरीके से आप अपने आप का विकास कर पाएंगे। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है, that is power of imagination. कहते हैं ना कि दुनिया की हर वो चीज़ जो वास्तविकता में बनी हुई है, दुनिया की हर वो चीज़ जो वास्तविकता में बनी हुई है, कहीं ना कहीं वो अपनी वास्तविक आकृति में आने से पहले इमेजिनेशन में बनती है। हर चीज़ पहले माइंड में बनती है और माइंड में बनने के बाद ही उस चीज़ को जीवांत रूप दिया जाता है। कहते हैं ना, एक मूर्तिकार जब एक पत्थर से मूर्ति को निकालता है, तराशता है, तो वो मूर्ति पहले उसके माइंड में बन चुकी होती है, उसके बाद ही छेनी हथौड़े से वो उस पत्थर की शिला में से मूर्ति को निकालता है। मतलब अतिरिक्त पत्थर जो उसके माइंडसेट के हिसाब से वहाँ पर नहीं होना चाहिए उसको छांट कर निकाल देता है और कुछ ही समय बाद वो मूर्ति वैसे आ जाती है जैसे उसके माइंड में बनी हुई थी। इसीलिए अपनी इमेजिनेशन की पावर का इस्तेमाल करें। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं यहाँ पर आपको और बताता हूँ।
आपने मिक्की माउस का नाम सुना है? मिक्की माउस डिज्नी का एक बहुत बड़ा फेमस करेक्टर है। तो एक पेंटर एक बार जो वॉल्ट डिज्नी है वो बैठे हुए थे एक जगह पर, उन्हें प्ले स्कूल में पेंटिंग करने का काम दिया गया। वहाँ बैठे बैठे वो सोच रहे थे कि क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ, तो उन्होंने एक चूहे का स्केच बनाया और उसके बाद उसकी डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटी दिखाई और उसको नाम दिया मिक्की, और उस करेक्टर का नाम पड़ा मिक्की माउस। और अगर आप कॉमिक्स में देखेंगे तो सबसे ज़्यादा फेमस करेक्टर मिक्की माउस रह चुका है। तो पावर ऑफ इमेजिनेशन से आप कोई भी चीज़ बना सकते हैं, कोई भी चीज़ हासिल कर सकते हैं। उसके बाद ऑर्गेनाइज्ड प्लानिंग आप ज़रूर करें, क्योंकि जब आप इमेजिनेशन में कोई चीज़ लेकर आते हैं तो उस चीज़ को हासिल करने के लिए आपको प्लानिंग करना बहुत ज़रूरी है। और जो आपकी प्लानिंग है वो ऑर्गेनाइज्ड वे में होनी चाहिए। मतलब सबसे पहले इमेजिनेशन, उसके बाद प्लानिंग, प्लानिंग के बाद उससे रिलेटेड रिक्वायर्ड स्किल्स को हायर करना, उसके बाद अपनी नॉलेज को इम्प्रूव करना। ये स्टेप्स जब आप फॉलो करते हैं तो आप आसानी से उस लक्ष्य की ओर आगे बढ़ते जाएंगे जिसे आप हासिल करना चाहते हैं। उसके बाद डिसीजन मेकिंग पावर। फ्रेंड्स, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है कि बहुत सारे लोग लाइफ में बहुत कुछ करना चाहते हैं, लेकिन जो उनकी डिसीजन मेकिंग पावर है ना, वो स्ट्रांग विल पावर की तरह नहीं है, मजबूत इच्छा शक्ति की तरह नहीं है। वो करना चाहते हैं लेकिन ठीक तरीके से डिसीजन नहीं ले पाते हैं। तो फास्ट डिसीजन मेकिंग एबिलिटी आप जनरेट करें। जब आप फास्ट डिसीजन मेकिंग करते हैं तो आप हर वो चीज़ उस समय अवधि में प्राप्त कर सकते हैं जिस समय अवधि में आप प्राप्त करना चाहते हैं। उसके अलावा परसिस्टेंस, परसिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मतलब किसी भी चीज़ को हासिल करने के लिए ना आपको निरंतर प्रयास करना होता है, और जब आप निरंतर प्रयास करते हैं तो बहुत आसानी से वो हर वो चीज़ आप हासिल कर पाते हैं जिसे आप हासिल करना चाहते हैं। मैं एक एग्जाम्पल के रूप में बताता हूँ। जब मैं ओवरवेट था तो मैं जिम जाना शुरू करने का मैंने प्लान बनाया, लेकिन मुझे ये पता था कि जो रिजल्ट है वो तुरंत मिलने वाला नहीं है। पहले दिन हम जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, घर पर आते हैं, शीशे में देखते हैं, कोई रिजल्ट नहीं मिलता। दूसरे दिन फिर जिम जाते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, पूरी भरसक मेहनत करते हैं, वापस घर आते हैं, शीशे में देखते हैं, कोई रिजल्ट नहीं मिलता। लेकिन दिनों दिन लगातार जब परसिस्टेंसी से आप ऐसा करते रहते हैं तो एक दिन, दो दिन, दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना, दो महीने, तीन महीने, आपको धीरे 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 रिजल्ट मिलना शुरू हो जाता है। ज़रूरत है तो केवल परसिस्टेंसी से लगातार आपको उस चीज़ों में बने रहने की, और जब आप लगातार उस चीज़ पर बने रहते हैं तो आपके हाथ वो फार्मूलाज लगते हैं जो आपको आसानी से उस जीत को दिलाने के लिए आपको सपोर्ट करते हैं। तो परसिस्टेंसी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। And the use the power of mastermind. Friends, ध्यान रखिए, दुनिया की हर वो उपलब्धि जो आप हासिल करना चाहते हैं, लेकिन हर उस उपलब्धि के लिए जो योग्यता होनी चाहिए वो आप सारी अर्जित नहीं कर सकते। उदाहरण के रूप में यदि आपको फीवर हो जाए तो क्या आप एमबीबीएस की पढ़ाई करने में अपना समय लगाएंगे? मान लीजिए कोई इलीगल एक्टिविटी या किसी गलत तरीके से एक्टिविटी में आपका नाम इन्वॉल्व हो जाए तो क्या आप एलएलबी करना शुरू करेंगे? या मान लीजिए आपको एक बिल्डिंग बनानी है तो क्या आप आर्किटेक्चर करना शुरू करेंगे? नहीं ना। ठीक उस तरह से मास्टरमाइंड पावर के जो लोग हैं, जो मास्टरमाइंड है, ऐसे लोगों की एक पावर टीम बनाएं। और जब आप पावर टीम बनाते हैं तो हर व्यक्ति अपनी योग्यता के हिसाब से वहाँ पर योगदान देता है और हर व्यक्ति जब अपनी योग्यता के हिसाब से आपके विजन को प्राप्त करने के लिए, आपके लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आपको सहयोग करता है तो आप आसानी से वहाँ तक पहुँच सकते हैं, क्योंकि जो मास्टरमाइंड है ना, वही आपको आपकी असली जीत तक पहुँचाने का दम रखता है और वही आपको आपके लक्ष्यों में जीत हासिल करने के लिए मदद करता है। इसीलिए मास्टरमाइंड लोगों की टीम ज़रूर डेवलप करें। दूसरा, ब्रेन की पावर को ज़रूर समझें। फ्रेंड्स, हमारा ब्रेन ना बड़ा स्मार्ट है, हमारा ब्रेन बड़ा स्मार्ट है। ये केवल उतना ही काम करता है जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी इसको दी जाती है। ये केवल उतना ही काम करता है जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको दी जाती है। मान लीजिए आप एक बिल्डिंग पर देख रहे हैं, वो 24 मंजिला बिल्डिंग है और आपको थर्ड फ्लोर पर जाना है, तो थर्ड फ्लोर पर जाने की एनर्जी आप अपने मन में इकट्ठा करते हैं और चढ़ना शुरू कर देते हैं। धीरे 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 थर्ड फ्लोर के थर्ड फ्लोर के जब आप पास पहुंचते हैं तो आपकी एनर्जी डाउन होने लग जाती है, लेकिन माइंड कहता है कि अभी थोड़ी सी स्टेप्स और रह गए हैं। क्या थर्ड फ्लोर पर सोचने के बाद आप क्या सेवन्थ फ्लोर पर चले जाते हैं? नहीं ना। हमारा जो माइंड है ना, वो उतना ही काम करता है जितना कंट्रोल हम उसको आसानी से कर पाते हैं। इसीलिए जो ब्रेन है ये एक ट्रांसमीटर की तरह काम करता है। इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है। ये बहुत सारे सिग्नल्स को सेंड करता है और रिसीव करता है, लगातार sending and receiving, sending and receiving, ये लगातार चलती रहती है। इसीलिए जो दो तरह के थॉट्स होते हैं, एक होता है नेगेटिव और एक होती है पॉजिटिव। तो पॉजिटिव थॉट्स और नेगेटिव थॉट्स चाहे कोई से भी हों, ब्रेन उसको सेंड और रिसीव करता रहता है। जैसे थॉट्स को आप रिसीव करेंगे वैसे ही थॉट्स को आप रिलीज करेंगे। इसीलिए आपका जो ब्रेन ट्रांसमीटर है ना, वहाँ पर सबसे ज़्यादा पॉजिटिव माइंडसेट के लोग आपके आसपास होने चाहिए, ताकि वो आपके लिए हमेशा पॉजिटिव सिग्नल्स रिलीज़ करें और उन पॉजिटिव सिग्नल्स के माध्यम से आप अपने आप को हमेशा पॉजिटिव रखें। आपको ये निर्णय करना है कि कितनी समय अवधि में, मान लीजिए मैं बात करता हूँ एक साल में आप कितने रुपए कमाना चाहते हैं। मान लीजिए आप कहते हैं मैं 5 करोड़ रुपए इकट्ठे करना चाहता हूँ, तो इसका मतलब मान लीजिए 6 करना चाहता हूँ, 6 करोड़ रुपए मैं इकट्ठा करना चाहता हूँ, मतलब पर मंथ अगर मैं बोलूँ तो आप 50 लाख रुपए कमाना चाहते हैं। पर डे के हिसाब से आप कैलकुलेट करें, क्या आप वो पैसे कमाने के लिए इतनी योग्यता रखते हैं? यदि योग्यता नहीं रखते तो योग्यता हासिल करने का प्रयास करें, या ऐसे लोगों का साथ करें जो उस तरह की योग्यता में, उस तरह के विजन में, उस तरह के सपने को पाने के लिए आपके निरंतर मदद करें। और अगर आप सच में अमीर बनना चाहते हैं तो ये book think and grow rich का डीप अध्ययन करें और इसमें बताई गई एक एक बात को अपने जीवन में इंप्लीमेंट करें।
जितने भी लोग अपनी लाइफ में अमीर बने हैं, जाने अनजाने में उन्होंने इन्हीं सिद्धांतों का अनुकरण किया है। ज़रूरत है न केवल सिद्धांतों को समझने की बल्कि उस पर विश्वास करने की, और न केवल विश्वास करने की बल्कि उन पर अमल करने की। और जब आप निरंतर अमल करना शुरू करेंगे तो आप हर वो चीज़ हासिल कर पाएंगे जिसको हासिल करने का लक्ष्य या ध्येय आपने अपने मन में बनाया। इसीलिए यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर पूछें, और आप कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना करें उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।